So hello everyone, I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। सो uh, इसमें हम लोग GS Paper 2 के बारे में डिस्कस करेंगे और ये जो लेक्चर है बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है आपने पेपर ऑलरेडी देख रखा है, uh, मतलब कहीं ना कहीं पीडीएफ जो है वो आपको ज़रूर से मिला होगा या कहीं से लेक्चर देख रखा होगा, लेकिन uh, ये एक थोड़ा सा हम लोग ट्रेंड तो समझेंगे ही, at the same point of time जो टॉपिक्स हैं उनके सोर्सेस भी डिस्कस करेंगे, uh, कहाँ से क्या क्वेश्चन फ्रेम हुआ है वो थोड़ा सा जानना ज़रूरी है, जिससे कि आप लोग जब प्रिपरेशन करते हैं तो उसमें it's very important कि यूपीएससी बेसिकली किन सोर्सेज को फॉलो करता है और उसने कभी भी चेंज नहीं किया है उसके बारे में। और अगर एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, जब भी इस सेशन को देखो ना, या ऐसा जब भी हम पेपर एनालिसिस खास तौर से मेंस का करते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स में ऐसा कोई डिफाइंड सिलेबस नहीं है, बट मेंस में पूरा डिफाइंड सिलेबस आप देखोगे, सिलेबस में मेंशन जो शब्द है ना वहीं से टॉपिक्स को पिक किया गया है। तो ये ट्रेंड मतलब पहले भी था, आज भी वैसा ही ट्रेंड है, वहीं से थीम बना के क्वेश्चंस फ्रेम कर रहे हैं। तो ये चीज़ थोड़ा सा देखना है। तो अगर हम सिलेबस को ध्यान में रखें, थोड़ा स्टैटिक कंटेंट अच्छे से कवर कर लें और फिर उसको थोड़ा उसको कोशिश करें कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से लिंक करके, बट स्टैटिक पार्ट पहले कवर करके फिर कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से जोड़ कर देखेंगे तो अगेन I will say कि आप अच्छा कर पाओगे। देखो देखो पहला क्वेश्चन देखो, examine the need for electoral reforms as suggested by various committees with particular reference to one nation one election principle. देखो वन नेशन वन इलेक्शन एक टॉपिक है, इसमें इसमें एक तो देखो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात की गई। अगर आप हिंदू का न्यूज़पेपर देखोगे तो इस पर बहुत चीज़ें आई हैं। इसके अलावा पीआईबी की बात करोगे तो अभी हाल में ही इस पर जो हाई लेवल कमेटी जो है रामनाथ कोविंद जो है उनके ऑनरेबल जो पहले प्रेसिडेंट थे उनके उसमें आया था, तो उसमें पूरा मतलब हिंदू के अंदर भी आया था और प्लस पीआईबी के अंदर भी न्यूज़ आई थी, और जिसमें पूरा बताया गया था कि वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में क्या क्या चीज़ें बोली जा रही हैं। तो ये बहुत ही टॉपिक न्यूज़ में था, बट देखो इसमें बैलेंस करना आपको बहुत अच्छा आना चाहिए। मतलब जैसे यहाँ पे वेरियस कमिटीज़ की बात की गई है ना, एक नीड यहाँ पे बात की गई है नीड फॉर इलेक्टोरल रिफॉर्म, पहला पार्ट तो ये है, और फिर one nation one election principle, और आपके पास डेढ़ सौ शब्द लिखने के लिए। तो अगर आप खाली वन नेशन वन इलेक्शन करके चले जाओगे तो वो भी पार्ट आपको मेंशन करना है। At the same point of time जो आपकी स्टार्टिंग है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के कंटेक्स्ट में होना चाहिए। तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जैसे आप लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ोगे उसमें मेंशनड है, और वन नेशन वन तो ये न्यूज़ में काफ़ी था, तो हर कहीं से भी पढ़, मतलब ये टॉपिक ऐसा है कि सभी ने पढ़ा ही होगा, तो ये दे, देखना है। इसके अलावा न्यूज़पेपर में भी हमने कवर किया इसको। Explain the distinguish between Lok Adalat and arbitration tribunal, they entertain civil as well as criminal cases, तो 150 वर्ड्स में है। तो देखो इसमें कुछ जो लोक अदालत है या आर्बिट्रेशन और ट्रिब्यूनल्स की अगर आप बात करोगे तो ये किताब आती है governance in India M Laxmikanth की, उससे कवर किया जा सकता है। और कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स आते रहते हैं। अब देखो जो लोग न्यूज़पेपर जिनके पढ़ने की आदत नहीं है तो वो ये सोचेंगे कि यार हम ऐसे साल भर के न्यूज़पेपर क्या देखें, ये सब चीज़ें मन में आती हैं। बट देखो ये इंपॉर्टेंट होता है, इनको कवर करना चाहिए। कुछ एआरसी रिपोर्ट्स आती हैं उनमें भी ये चीज़ें मेंशन होंगी, तो एआरसी रिपोर्ट्स पर भी मैं डिस्कशन करूँगा। मतलब एक विद स्क्रीनशॉट भी मैं आपके लिए एक लेक्चर लेकर आऊँगा जिसमें कि कहाँ कहाँ से न्यूज़पेपर से आया, कहाँ से स्टैटिक से आया है, और I will also discuss my performance, क्योंकि हम लोग का भी परफॉर्मेंस इन द सेंस कि पढ़ाए हुए चीज़ों से कितना है ये जानना ज़रूरी है। इसलिए जानना ज़रूरी है क्योंकि आपको ये आइडिया लगेगा कि हाँ ठीक है, कंटेंट जो कवर हो रहा है वो सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये एक है। उसके बाद देखो growth of cabinet system resulted in marginalisation of parliamentary supremacy. अब ये जो टॉपिक है ना, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग पे बहुत मैटर करता है। मतलब देखो पॉलिटी जो हम PRELIMS के लिए पढ़ते हैं वो तो ठीक है, गवर्नेंस पार्ट कवर करना बहुत मैटर करता है। जनरली गवर्नेंस लोग करते नहीं है, गवर्नेंस का आपको स्पेशली स्टेटिक पार्ट को कवर करना बहुत मैटर करता है। जनरली जिनका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस सब में उनके लिए चीज़ें बहुत आसान है, लेकिन आपको गवर्नेंस पॉलिटी तो लक्ष्मीकांत से कर लेते हैं, गवर्नेंस पार्ट बहुत कवर करना इंपॉर्टेंट है और उसमें ये टॉपिक देखोगे तो आप इजीली कर सकते हो। ऑल दो पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी पे काफ़ी सारे आर्टिकल्स आए हैं, मैं सर्च करके स्क्रीनशॉट के साथ शेयर करूंगा आपको कि देखो न्यूज़पेपर में चीज़ें कैसे कैसे आती है, वो आपको हेल्प करेगा कि देखो कैसे हेल्प, मतलब you will able to understand. CAG के ऊपर है, the duty of the computer auditor general is not merely to ensure the legality of the expenditure but also its propriety. ये टॉपिक ये भी गवर्नेंस से रिलेटेड है। कैग के रोल और इन सब पे भी आप देखोगे न्यूज़ आर्टिकल्स हैं। इन जनरल भी आप स्टैटिक पोर्शन जब पढ़ते हो तो इस टॉपिक को पढ़ोगे, आपकी कैग जैसे टॉपिक्स का बढ़िया कवरेज होना चाहिए, ये बहुत मैटर। थोड़ा सेशन को जरूर से सुनना जिससे आपको आइडिया लगे देखो टॉपिक्स कहाँ कहाँ से फ्रेम आपके होते हैं। फिर यहाँ पे लोकल बॉडीज़ के रोल के ऊपर है, good governance at local level prior to pros and. अब मैं आपको ये कहूँगा कि ये लोकल बॉडीज़ का भी सितंबर में ही कम से कम इस पर दो आर्टिकल्स आए हुए हैं। और अभी मैं आपको ये भी शो करूंगा कि देखो किस टाइप से ये खास तौर से जो मतलब जब लोग पेपर पढ़ना छोड़ देते हैं ना, और ये मैं लगभग थ्री फोर ईयर्स से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, मतलब because I take the Hindu session, ठीक है, इस चीज़ को थोड़ा सा अगर आप देखो तो ये मानकर चलो कि लोकल बॉडीज से रिलेटेड सितंबर के महीने में दो आर्टिकल्स है और उसके माध्यम से पूरा आंसर भी हो जाएगा। पॉलिटी के पार्ट में आप लोकल बॉडीज पढ़ते हो, बट थोड़ा सा जैसे इसमें कई सारे चीज़ों को लिंक किया तो उसमें बहुत बड़ा आर्टिकल आया था और वहाँ से था। मतलब ये आप ये मत सोचना कि जो पेपर बन गया है क्या इतना लेट पेपर बनता है, इसका मतलब ये नहीं है। But I have observe, I don't know what is the reason, but ये जो एग्जाम की जस्ट हफ्ता दो हफ्ता पहला टाइम होता है ना, उसमें जो न्यूज़पेपर में आर्टिकल तो भर भर के क्वेश्चंस यूपीएससी में होता है। अभी आ, इस साल भी मैं आपको शो करूंगा, अभी टाइम लेके मैं I will show you the screenshot की कितने सारे चीज़ें कवर्ड हुई हैं। ये जो पब्लिक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, तो ये जो टॉपिक है आपका, ये जो टॉपिक है डेवलपमेंट इंक्लूसिव, ये एआरसी रिपोर्ट है, ठीक है। एआरसी रिपोर्ट एक है सोशल कैपिटल, इस पर मैं अलग से कंटेंट भी Saurabh Pandey CSE app में लेकर आऊँगा, पिछले साल भी मैं लेकर आया था सारी एआरसी रिपोर्ट विद साइनॉप्सिस। तो ये करना जरूरी है, जैसे टेररिज्म वाली, सिटीजन सेंट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन, उसमें सिविल सर्विस का रोल और ये सब चीज़ें आ जाते हैं काफ़ी सारा, तो वो एक कुछ एआरसी रिपोर्ट आपको करना चाहिए, तभी ये कंटेंट आपका कवर होगा, अदरवाइज नहीं कवर होगा। तो ये तो देखो कोई करंट अफेयर से लेना देना नहीं इसका, ये एआरसी रिपोर्ट में सोशल कैपिटल वाला वहाँ से है ये। पॉवर्टी एंड मैल न्यूट्रिशन, अगर आप चाहो तो इसको गो थ्रू हो सकते हो। पॉवर्टी मेंशन्ड है तो पॉवर्टी जनरली आपको पढ़ना पड़ता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जीएस आई थिंक पेपर वन में भी मेंशन्ड है, तो इजीली आप आंसर कर सकते हो। इस पर आर्टिकल्स भी आते रहते हैं। वो जो जो भी देखो स्टैटिक, अगर आपने जो टॉपिक मेंशन्ड है अगर आपने उसको स्टैटिक पढ़ रखा है, फिर कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट में चीज़ें आती हैं तो उसको जोड़ के अपना देख सकते हो, वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखना, West is fostering alternative to reduce आप कह सकते हो dependence on China supply chain, तो as a strategically to counter China political and economic dominance. तो यहाँ पे देखो चाइना का जो अप्रोच है जिसे हम कहते हैं वेपनाइजेशन ऑफ सप्लाई चेन, तो weaponisation of supply weaponisation of supply chain इसको काउंटर करने के लिए क्या भारत के साथ एक अल्टरनेटिव चीज़ डेवलप भी की जा रही है। तो आई थिंक एक एक ग्रुपिंग भी थी, काफ़ी न्यूज़ में भी थी, जिसमें सप्लाई चेन रिजिलियंस जो है उसमें डेवलप करने की बात की गई थी, जिसमें इंडिया भी था, यूएस भी था और भी कई देश थे। तो ये टॉपिक मतलब Current अफेयर्स का है, ये दस नंबर का है। फिर doctrine of democratic governance make it necessary that public perception of integrity and commitment to civil service. तो अब ये टॉपिक आप देखोगे तो आपके सिलेबस में मेंशन है सिविल सर्विस के बारे में, सिविल सर्विस का रोल और ये सब, तो इथिक्स में भी ये चीज़ें आप लोग पढ़ते हो, लेकिन ये आपके गवर्नेंस के टॉपिक पर अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी तो लिख सकते हो। तो ये कोई मतलब we can't say कि ये कोई कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से है, ये स्टैटिक पार्ट से, गवर्नेंस पार्ट से ये हिस्सा है। और सिविल सर्विस के रोल के ऊपर जैसे सिटीजन सेंट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन और इथिक्स इन गवर्नेंस, ये कुछ जो ARC report, administrative reform commission की रिपोर्ट है, वहाँ से ये टॉपिक आप आंसर कर सकते हो अगर आपने पढ़ा है तो, ठीक है। तो ये एक है। उसके बाद देखते हैं critically analyse India evolving diplomatic, economic and strategic relation with Central Asian republics, highlighting their increasing significance in regional and global geopolitics. ये टॉपिक आप देखोगे तो ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज, एससीओ अभी काफ़ी न्यूज़ में है, तो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स जो है वो न्यूज़ में है, तो वो थोड़ा सा उसका इंपॉर्टेंस पर देखोगे तो अभी हाल फिलहाल भी कई सारे आर्टिकल्स थे इस पर। आईआर तो देखो पूरा कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट्स पर पर ही बेस्ड होता है, तो नज़र बना के रखोगे तो अच्छा हैंडल आप कर सकते हैं। फिर इसके बाद देखते हैं यहाँ पे public examination prevention and unfair means act, ये तो देखो Current अफेयर्स का ही है, तो ये आप तो इजीली इसको आंसर कर सकते हो, ऐसे टॉपिक्स मिस नहीं होने चाहिए। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पे राइट टू प्राइवेसी, इस पर आई थिंक PRELIMS का भी प्रश्न है, right to privacy intrinsic to life, personal liberty and inherently protected in article 21 of the constitution, explain in the reference of law related to DNA testing and child in the womb to establish its paternity. ये एडिटोरियल का टॉपिक है, इसका मैं स्क्रीनशॉट भी आपसे शेयर करूंगा, ठीक है। ये एडिटोरियल में आया हुआ है कि जो मतलब जो इंडियन एविडेंस एक्ट है उस पर भी चर्चा हो रही थी, और प्राइवेसी से रिलेटेड आर्टिकल्स आते रहते हैं आर्टिकल 21 के कंटेक्स्ट में, काफ़ी सारे आर्टिकल्स आते हैं, अगर आपके नोट्स बना रखे हैं तो आप आंसर कर सकते हो, एडिटोरियल से आंसर हो जाएगा ये। तो ये मतलब अगर आप न्यूज़पेपर को आठ नौ महीने का अच्छे से फॉलो करते हो। नेक्स्ट देखते हैं what changes the union government recently introduced, ये भी Current अफेयर्स है, एडिटोरियल से है, this is also linked with editorial. सबका मैं आपको स्क्रीनशॉट शेयर करूंगा, जिनको लग रहा होगा यार ये कैसे हो सकता है, और कई लोग जो नए होंगे they are not aware about it, they might think ये कहाँ से आ रहा है। देखो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, आपको कुछ चीज़ें हैं जैसे पॉलिटी, गवर्नेंस, एआरसी रिपोर्ट्स ये पढ़ना है, कुछ नोट्स आप बना सकते हो। आजकल का टाइम ऐसा है कि कंटेंट बहुत अच्छा आपको मिल जाता है इंटरनेट का, अगर आप इस्तेमाल अच्छे से करो तो इतना इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं, आपको बस टॉपिक डालना है, कंटेंट आपको वहीं पे मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट यहाँ पे आपको देखना है कि उसके बाद आपको चीज़ों को लिंक करना सीखना, तो वो जो एडिटोरियल्स आते हैं, एडिटोरियल के अलावा जो न्यूज़पेपर में डिस्कशन होता है, जैसे मेरा भी सेशन होता है हिंदू का इसी चैनल के अंदर, आप गो थ्रू हो, you will understand कि काफ़ी आप लोग का अंडरस्टैंडिंग इंप्रूवमेंट होगा। कुछ सेशन देखो, you will you can conclude that. तो what changes has the union government recently introduced in the domain of centre state relation, suggest measure to the adopted to build the trust between centre state. तो इसमें बहुत सारी बातें आप मेंशन कर सकते हो, स्पेसिफिकली एसिमेट्रिकल फेडरलिज्म के कंटेक्स्ट में, जैसे जीएसटी काउंसिल के बारे में, फिस्कल फेडरलिज्म के बारे में, कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म के बारे में, ऐसा बहुत सारी चीज़ें जो आप हाईलाइट कर सकते हो। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जिसकी वजह से टेंशन है उनको दूर करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, तो वो आप हाईलाइट कर सकते हो। Explain the reason next for the growth of public PIL की बात करें, and as a result has Indian Supreme Court emerge as a world most powerful judiciary. इस पर देखो ये आपके अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है, थोड़ा सा इसमें आपको जुडिशरी आपको इन जनरल पढ़ना पड़ता है, जैसे आप पॉलिटी के अंदर जुडिशियल जुडिशरी का रोल है। फिर इसमें क्या है, देखो जुडिशरी पे आप महीने भर भी देखोगे एक एक दो दो आर्टिकल्स आते रहते हैं, तो उसका आपका नोट्स अच्छा होना चाहिए। देखो यहाँ पे क्या होता है, जब आप कोई मैगजीन पढ़ते हो या कोई कंपाइलेशन पढ़ते हो तो वो हो सकता है एक दो टॉपिक निकाल कर वो आप अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट बता देते हैं, लेकिन आप समझो अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो टॉपिक्स जो बिल्डअप होते रहते हैं, अलग अलग डायमेंशन आपके दिमाग में खुलते रहते हैं, तो ये बहुत फायदा होता है। तो यहाँ पे आपको देखना है, explain the reason for the growth of the public interest litigation in India as a result of it has the Indian Supreme Court emerged as a world most powerful judiciary. इसको अंडरस्टैंडिंग बेस्ड, और मैं सबका एक सॉल्यूशन भी आपसे शेयर करूंगा, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, मॉडल आंसर, और फिर एक सेशन होगा जिसमें मैं आपको स्क्रीनशॉट शो करूंगा कि देखो हमने इतना कवर यहाँ यहाँ से किया है, वो आप गो थ्रू हो सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इंडिया, ये सेकुलरिज्म पे बहुत बार प्रश्न पूछा है और ये भी सिलेबस से रिलेटेड है। सेकुलरिज्म इंडियन का मतलब दो तीन बार पूछ चुके हैं पिछली बार, तो पी वाई क्यूज के अंदर हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। ऑल्दो वेस्टर्न फॉर्म से पूछा है इन्होंने, यूएस कॉन्स्टिट्यूशन का पूछ लिया, बट एटलीस्ट अगर आप उसको ध्यान करके लिखोगे एटलीस्ट कुछ नंबर मिल जाएंगे आपको, स्पेसिफिक अगर नहीं पता। सिटीजन चार्टर अगेन ये पार्ट आपका गवर्नेंस इन इंडिया से जो किताब है लक्ष्मीकांत है, वहाँ से प्रश्न ये आपसे पूछा हुआ है, गवर्नेंस का पार्ट है, वहाँ से अगर आप इसको पढ़ोगे तो वहाँ से हो जाएगा। बाकी फिर जो भी आपका कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट में अंडरस्टैंडिंग उसके बेसिस में आप जो है आंसर कर सकते हो। फिर यहाँ पे देखोगे पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम, मैं आपको बता दूं पूरे सितंबर के महीने में पता नहीं कितने आर्टिकल्स आए हैं हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर, और इसमें लाइक है ना, Indian state should play a vital role to contain the adverse impact of marketisation of the system, suggest some measures through which the state can enhance the reach of public health care at the grass root level. तो इस पर मैं भी आपको दिखाऊंगा सितंबर के महीने में कम से कम नहीं तो मैं तो फिर मतलब तीन से चार आर्टिकल्स तो आए, फिर बीच में मैंने छोड़ना स्टार्ट कर दिया, आर्टिकल रिपीट हो रहे थे काफ़ी। अब ये पूरा का पूरा टॉपिक वहीं से लिया गया है, आप मतलब मैंने मतलब अगर जो लोग फॉलो करते हैं, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि I don't know क्या होता है, PRELIMS में भी सेम ट्रेंड देखने को मिलता है कि जब लोग पढ़ना छोड़ देते हैं वहाँ पे जब उस बीच में काफ़ी सारे प्रश्न आते हैं, और यही ये लोग PRELIMS से भी जो मतलब महीने भर का टाइम होता है, मेंस से महीने भर का टाइम है, बहुत क्वेश्चन आते हैं उससे। और ये हर साल मैं बोलता हूँ, है ना, अभी मैं आपको स्क्रीनशॉट भी शेयर करूँगा अलग से वीडियो बना के। E-governance is not just about the routine application of digital technology in service delivery process. It is just that multifarious interaction from the ensuring transparency and accountability. In this context, evaluate the role of interactive service model of e-governance. तो ये टॉपिक आप तो देखो बेसिक इसका आपका गवर्नेंस इन इंडिया की किताब में अलग से चैप्टर ई गवर्नेंस, वहाँ से कवर आप कर सकते हो। ई गवर्नेंस का क्या कंसेप्ट है सारा कवर कर सकते हो, और फिर उसके बाद आपको कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट्स के एग्जाम्पल्स और उसके माध्यम से इसका आंसर आपका हो सकता है। Terrorism has a significant threat to global peace security. Evaluate the effectiveness of United Nations Security Council Counter-Terrorism Committee, uh, its associated bodies in addressing, mitigating and threat of at the international. देखो बेसिक इसका आपको पढ़ना है, इंटरनल सिक्योरिटी की किताब आती है जिसका मैं अलग से इनसे रिलेटेड कोर्सेज की भी जानकारी आखिरी में दूंगा। तो यहाँ पे देखो टेररिज्म का टीएमएच की किताब आती है, टीएमएच की जो एक आईपीएस ऑफिसर है उनके द्वारा लिखी किताब बहुत बढ़िया है, एक तो वो है टेररिज्म के कंटेक्स्ट में, और उसके अलावा एआरसी रिपोर्ट है टेररिज्म वाली, तो वहाँ से ये प्रश्न है। और फिर जो आपको कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट का आपको ज्ञान होना चाहिए, जैसे आपको पता होना चाहिए अल नुसरा, बोको हराम, अंसर दाइन, अल कायदा, आइसिस, ऐसे बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का पता होना चाहिए, क्या इफेक्टिवनेस है वो पता होना चाहिए। आप बताओगे कैसे डिप्लोमेटिक टूल के रूप में इस्तेमाल हो रहा है, मतलब जो कंटेम्प्रेरी अंडरस्टैंडिंग है उस बेसिस पे ही आप इसका आंसर कर सकते हो। बाकी मैं इसका मॉडल आंसर आपको सारे क्वेश्चंस का प्रोवाइड करूंगा प्रिपेयर करके। ऐसे का जो है ऑलरेडी पीडीएफ मैंने आपसे शेयर किया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं लास्ट क्वेश्चन है, discuss the geopolitical and geo strategic importance of Maldives for India with a focus on global trade and energy flow. Uh, further also discuss how the, this relationship affect India's maritime security and regional stability uh, amidst uh, international competition. तो देखो यहाँ पे यहाँ पे देखो अगर आपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं की ना तो बहुत आप कचरा टाइप लिख सकते हो, मतलब सॉरी मतलब आप खिचड़ी टाइप लिख सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्लियर होना चाहिए कि पार्ट इन्होंने पूछा कैसे है। और अगर आप इंडिया मालदीव्स रिलेशन पे देखोगे लास्ट सिक्स मंथ्स में बहुत न्यूज़ में था, सिक्स सेवन मंथ्स में कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट में आया था, तो वो जो अंडरस्टैंडिंग बनेगी। देखो एक चीज़ मैंने हमेशा से कहा कि अगर आप कोई मैगजीन पढ़ते हो या कोई कंपाइलेशन पढ़ते हो तो कभी भी आपका मतलब डॉट्स कनेक्ट नहीं होंगे। बट आप न्यूज़पेपर को फॉलो करते हो, जैसे मान लो मैं सेशन ले रहा हूँ उसको, क्योंकि आज कुछ आया है, कल कुछ और आएगा, परसों कुछ और आएगा, तो डिस्कशन बाय डिस्कशन आपकी अंडरस्टैंडिंग इन्हेंस होगी, ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अगर आप इस चीज़ को ध्यान दें तो। Discuss the geopolitical and geo strategic importance of Maldives for India with a focus on global trading and energy flow. Further also discuss how this relationship affect India's maritime security and regional stability amidst international competition. ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। बढ़िया तरीके से आपको ढाई सौ शब्द में लिखना था। मैरीटाइम सिक्योरिटी ये भी कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से आपको मतलब प्रश्न है।
आईआर का जो आपको आंसर करना है, ठीक है। तो ये है। बाकी सारे पेपर्स भी धीरे धीरे हम लोग थोड़ा सा एक आइडिया ले लेंगे, ओवरव्यू, फिर मॉडल आंसर, फिर सोर्सेज, तीन लेवल पे डिस्कस करेंगे। तो सोर्सेस का सिर्फ ये रीज़न है कि आप जान पाओ कि देखो कहाँ कहाँ से प्रश्न आते हैं, हैं विद स्क्रीनशॉट मैं शो करूँगा कि हमारे सेशन से कितने आए हैं। देखने का मतलब ये है, देखो इससे ये आइडिया लगेगा कि अच्छा यहाँ से डायरेक्टली पिक हो रहे हैं क्वेश्चंस, तो आप और बेटर कर सकते हो। अदरवाइज हमारा मन बहुत डाइवर्ट रहता है, ये कारण रहता है, ठीक है। एक तो देखो करंट अफेयर का कोर्स चल रहा है, Saurabh Pandey C S E app आप लोग डाउनलोड कर लेना गूगल प्ले स्टोर से, या Saurabh Pandey U P S C dot com website पर जा सकते हो, वहाँ पे ऑल कोर्सेज पे क्लिक करोगे वहाँ पे मिलेगा। उसके अलावा ये एडवांस करंट अफेयर्स का ये कोर्स चल रहा है जिसपर दो साल का कवरेज है, ठीक है। इस पर आपको काफ़ी सारा मैं कंटेंट दिखा, इसमें P I B down to earth physics dot O R G, Hindu का जो द हिंदू एनालिसिस है उसका भी सब्जेक्ट वाइज कंपाइलेशन, और उसमें प्रैक्टिस टेस्ट, मेंस, मॉक्स, हर चीज़ इंक्लूड है। मतलब करंट अफेयर PRELIMS MAINS दोनों कवर्ड है, क्लासेस आपकी लगातार चलती रहेंगी ना, ठीक है। इसके बाद अलावा कोर्सेस है जैसे बुक सीरीज है, इसमें सारी एडवांस बुक्स हैं, जिसमें गवर्नेंस इन इंडिया की किताब है जिसपे इस बार प्रश्न थे काफ़ी सारे। उसके अलावा भी लेक्सिकॉन की किताब है, और इसमें आपका मॉडर्न इंडिया है, जी सी लियोंग है, मतलब जितनी एडवांस किताब है लक्ष्मीकांत की, मतलब नॉर्मल पॉलिटी वाली आठ आठ किताबें, वो सारा इसमें कवर्ड है। Current affair plus, agriculture optional, mastering essay, total पचास एसे, इवेल्युएशन भी इसमें इंक्लूडेड है। cyber security, disaster management का कोर्स है, PRELIMS TEST SERIES का कोर्स है, course on society organisation globalisation, तो ये सब कुछ आपका कवर्ड एक एक करके हो जाएगा। तो ये आप Saurabh Pandey C S E app में जो आपको अपने प्रिपरेशन में लगता है मुझे जुड़ना चाहिए, तो आप उन सबको ज्वाइन कर सकते हो और अपना हिस्सा बन, मतलब उसका हिस्सा बन सकते हो। चलो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, thank you.